नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि सेंटर पंच को किस प्रकार से ड्रॉ किया जाता है। सेंटर पंच एक प्रकार से अगर हम बात करें मार्किंग टूल होता है। सबसे पहले हम दो वर्टिकल लाइंस को ड्रॉ करेंगे जो एक दूसरे के पैरेलल होंगी और इन लाइन लाइंस को हम आपस में इस प्रकार से ज्वाइन कर देंगे ऐसे। उसके बाद ये जो पोर्शन है इसमें हम इस प्रकार से इंक्लाइंड लाइंस को ड्रॉ करेंगे। अब दूसरी तरफ से हम ड्रॉ करेंगे। ऐसे। इसके बाद जो सेंटर पंच का जो अपर पार्ट है जिसे हम इसका हेड कहते हैं उसको हम कंप्लीट करेंगे। ये जो पार्ट है इसको हम इसका सेंटर पंच का हेड कहते हैं, क्योंकि हेड ये वो पार्ट होता है जिस पर हम हैमर की मदद से स्ट्राइक करते हैं। और ये वाला जो पोर्शन है जिस पे हमें नर्लिंग ऑपरेशन दिख रहा है, इसको हम सैंक या फिर इसको बॉडी भी कहा जाता है। और यहाँ ये वो पार्ट होता है सेंटर पंच का जहाँ पर हम इसको होल्ड करते हैं। इसके बाद फिर हम एक छोटी सी इसमें ये नेक हमने बना दी है और इसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे कि जो इसका जो टिप होता है उस टिप को हम ड्रॉ करेंगे, क्योंकि टिप ही इसका सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है जिसकी मदद से हम मार्क या फिर कह सकते हैं सेंटर को लोकेट करते हैं। अब इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि इसका जो टिप होता है, ये वाला पोर्शन अगर हम देखें, इसका जो पॉइंट एंगल होता है इस टिप का, वो ये जो टिप है इसका जो एंगल है वो 90 डिग्री होता है। क्योंकि इसको अगर हम बात करें, जैसे अगर हम यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं और इसका अगर हम कि एक एनलार्ज व्यू अगर हम दिखाएं कि वो किस प्रकार से हमें नज़र आएगा, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ये जो पोर्शन था, जो इसका टिप का पोर्शन था बॉटम का, ये वाला। तो यहाँ पर इसको थोड़ा एक्सटेंड कर दें और इसको अगर हम एक्सटेंड कर दें तो ये वाला जो एंगल है अगर हम देखें तो ये 90 डिग्री होता है। तो ये सेंटर पंच के केस में ही होता है। अगर हम मटेरियल की बात करें, जो सेंटर पंच है वो हाई कार्बन स्टील का बना होता है। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया कि सेंटर पंच को किस प्रकार से ड्रॉ किया जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ और स्टूडेंट्स के साथ। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।